हलो दोस्तो अगर आप अपने केरियर आई-टी फिल्ट के अंदर बनाना चाहते है तो जल्दी से जल्दी मेरा YouTube चैनल सस्क्राइब कीजिए YouTube चैनल को Subscribe करने के लिए YouTube ऑपन कीजिए यहां आपर Search Bar में Visayas Malik type कीजिए तो सबसे पहले मेरा Channel का आपको link दिखाई देगा चैनल पर आने के बाद यहां पर subscribe पर क्लिक कीजिए subscribe पर क्लिक करने के बाद bell icon पर क्लिक कीजिएगा और all notification को check mark कीजिए save ताकि सारे notification आपको display हो जब भी मैं कोई भी अपनी नई वीडियो upload करो अप subscribe करने के बाद यहां पर playlist पर क्लिक कीजिएगा और यहां पर windows hour 2012 की हिंदी में वीडियो देख सकते हैं जोगी 126 है CCNA switching 41, CCNA routing 72 यह बहुत सारे वीडियो दोस्तो मेरा चैनल जहेवे world का सबसे बड़ा चैनल है windows hour 2012 की वीडियो का हेलो दोस्तो मेरा नाम विसेश मलिक है इस वीडियो में हम लोग Linux Editors को डिसकस करने वाले हैं दोस्तो जैसे कि लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगों ने डिसकस किया था कि अगर आप Linux Operating System के किसी भी फाइल को edit और modify करना चाहते हैं तो इसके लिए हम लोग तीन टाइप के टेक्स्ट एडिटर यूज करते हैं फरस्ट होता है GID Text Editor, VI and Vim Text Editor ये तीन टाइप के एडिटर हम लोग यूज करते हैं किसी भी फाइल को edit करने के लिए लास्ट वीडियो के अंदर हम लोगोंने GID Text Editor को कैसे यूज करते हैं वो हम लोगोंने discuss किया था दोस्तो इस वीडियो के अंदर हम लोग discuss करने वाले हैं VI और Vim Text Editor को हम लोग कैसे यूज करते हैं दोस्तो, वी आई और विम टेक्स एडिटर के तुरह, अगर आप किसी भी फाइल के अंदर editing modification करना चाहते हैं, तो दोस्तो, इसके लिए हम लोग वी आई और विम के तीन working modes यूज करते हैं, तो इसके लिए हमें वी आई और विम टेक्स एडिटर को यूज करना चाहते हैं, तो इसके लिए हमें वी आई और विम के थ्री working modes को पहले समझना होगा, वो तीन working modes कौन-कौन से होते हैं, किस mode का क्या function होता है, उसको explain करने के लिए मैं यहाँ पर एक picture की help ले रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं working modes of VI and Vim text editor, दोस्तो, VI और Vim text editor के थ्री working modes जो होते हैं, first mode होता है escape mode, second होता है command mode, third होता है insert mode, दोस्तो, escape mode में जानने के लिए हम लोग escape की यूज करते हैं, अपने keyboard से, command mode में जानने के लिए हम लोग colon यूज करते हैं, और insert mode में जानने के लिए हम लोग अपने keyboard से i press करते हैं, या तो हम लोग i use करते हैं या फिर दोस्तो हम लोग insert की भी use कर सकते हैं अपने insert mode में जाने के लिए अब किस mode का क्या function होता है देखे दोस्तो इसकेप mode के द्वारा आप अपनी file के किसी भी content को copy कर सकते हैं अंडू कर सकते हैं रेड़ो कर सकते हैं और इसकेप mode के द्वारा दोस्तो आप cursor को भी move करा सकते हो तो escape mode का function होता है copy करना, cut, paste, undo, redo and cursor को move कराना इसके बाद आता है दोस्तो command mode command mode जो है वो किसी भी file के अंदर एक particular word को search करने के लिए use किया जाता है replace करने के लिए use किया जाता है line number set करने के लिए use किया जाता है और cursor को move कराने के लिए भी use किया जाता है और जो भी आप file के अंदर editing modification कर रहे हो उसे save करने के लिए भी हम लोग command mode ही use करते है इसके बाद आता है दोस्तो insert mode दोस्तो insert mode के दुआरा आप अपनी file के अंदर कोई भी नया data add कर सकते हो तो दोस्तो ये तीन working modes हम लोग use करते हैं वी आई और विम text editor के लिए अब इनको हम लोग use कैसे करते हैं operate कैसे करते हैं और इन सबी functions को कैसे हम लोग operate करते हैं इसके लिए हम लोग Linux operating system की machine पर चलते हैं दोस्तों अब मैं यहाँ पर RHL7 की वर्चुल मसीन पर आच चुका हूँ और यहाँ पर मैं सबसे पहले टर्मिनल ओपन करता हूँ देखें दोस्तों मैंने यहाँ पर अल्रेडी एक फाइल बनाई हुई है मलिक के नाम से और इस मलिक फाइल के अंदर मैंने कुछ डेटा भी एड किया हुआ है आप यहाँ पर देख सकते हैं इस फाइल के अंदर यह कुछ डेटा एड किया गया है तो दोस्तों अगर आप इस फाइल के अंदर एडिटिंग मोडिफिकेशन करना चाहते हैं तो इसके लिए या तो मैं यूज करूँगा vi text editor या फिर मैं यूज करूँगा vim text editor ठीक है तो vim space file name type करके आप अपने keyboard से enter की press कीजिए दोस्तों अब थोड़ा सा ध्यान से देखेगा कि किस working mode को हम लोग कैसे यूज कर सकते हैं ये जो escape mode, command mode और insert mode होता है तो यहाँ पर आप vim space file type करके enter की press कीजिएगा दोस्तों जैसे आप enter की press करते हैं सबसे पहले आप escape mode में enter कर जाते हो दोस्तों escape mode जो है वो यूज किया जाता है एक सेकेंड जरा copy करने के लिए, cut करने के लिए paste, undo, redo और cursor वो कैसे करते हैं वो देखें जरा दोस्तों सबसे पहले जैसे हम लोग vim space file name type करके enter की press करते हैं तो आप escape mode में आ जाते हो दोस्तों अगर आप escape mode से command mode के अंदर जाना चाते हैं, तो दोस्तों इसके लिए आप यहाँ पर colon यूज करेंगे दोस्तों आप यहाँ पर देखेंगा जरा यहाँ पर अगर colon आया हुआ है तो समझ लेना आप command mode के अंदर है command mode से वापस escape mode में जाना है तो आप अपने keyboard से escape की press कीजिएगा आप यहाँ पर देख सकतें कि colon का symbol यहाँ से जा चुका है और आप यहाँ पर देख सकतें कि वापस escape mode में आ चुके है वापस आपको command mode में जाना है colon यूज कीजिएगा command mode में आ गए command mode से वापस आपको escape mode में जाना है तो आप अपने keyboard से escape की press किजिएगा इसके बाद, दोस्तों, एक चीज़ हमेशा ध्यान लखना अगर आप command mode के अंदर है command mode से कभी भी आप direct insert mode में नहीं जा सकते हैं हमेशा ध्यान लखना, command mode से कभी भी आप डारेक्ट इंसर्ट मोड में नहीं जा सकते हैं अगर आपको इंसर्ट मोड में जाना है तो उसके लिए आपको Escape की ही प्रेस करने पड़ेगी Escape मोड से आप Command मोड में भी जा सकते हो और Escape मोड से आप Insert मोड में भी जा सकते हो insert mode से कभी भी आप command mode में नहीं जा सकते हो और command mode से direct आप कभी भी insert mode में नहीं जा सकते हो अगर आपको कभी भी दोस्तो command mode या फिर insert mode में जाना है तो उसके लिए आपको escape mode की ही help लेनी पड़ेगी वापस सिलते हैं तो जैसी आप vim space file name टाइप करके enter की प्रेस करते हैं तो आप escape mode में आते हैं escape mode से command mode में जाने के लिए colon यूजकरते हैं फिर escape की प्रेस करते हैं escape mode में जाने के लिए और अगर आप escape mode से insert mode में जाना चाते हैं दोस्तों insert mode में जाने के लिए या तो आप अपने keyboard से i press करेंगे i for India i press कीजिए तो दोस्तों आप यहां से देख सकते हैं कि आप insert mode में आ चुके हैं यह insert mode का symbol आपको दिखाई दे रहा है insert mode से वापस अगर आपको command mode में जाना है तो दोस्तों उसके लिए भी आपको escape mode में ही जाना पड़ेगा तो first method होता है insert mode में जानने के लिए आप अपने keyboard से i press कीजिएगा तो insert mode में चले जाते हो या फिर आप अपने keyboard से a press कीजिएगा a for apple उससे भी आप insert mode में जाते हो या फिर आप अपने keyboard से insert की भी प्रेस कर सकते हो insert की प्रेस करते ही आप insert mode में पहुँच जाते हो तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बाकी हम लोग insert mode, command mode और escape mode को operate कैसे करते हैं यह हम लोग next वीडियो के अंदर discuss करेंगे hello दोस्तों अगर आप अपने career IT field के अंदर बनाना चाहते हैं तो जल्दी से जल्दी मेरा YouTube चैनल सस्क्राइब कीजिए YouTube चैनल को सस्क्राइब करने के लिए YouTube ओपन कीजिए यहां पर search bar में विशेश मलिक type कीजिए तो सबसे पहले मेरा चैनल का ही आपको लिंक दिखाई देगा चैनल पर आने के बाद यहां पर subscribe पर क्लिक कीजिए subscribe पर क्लिक करने के बाद बैल आइकन पर क्लिक कीजिए और all notification को चैक माक कीजिए सेव ताकि सारे notification आपको डिस्पले हो जब भी मैं कोई भी अपनी नई वीडियो अप्लोड करो अब subscribe करने के बाद यहां पर प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिएगा और यहां पर Windows Hour 2012 की हिंदी में वीडियो देख सकते हैं यह 126 है CCNA switching 41 CCNA routing 72 यह बहुत सारी वीडियो दोस्तों मेरा चैनल जह है वे वर्ल्ड का सबसे बड़ा चैनल है Windows Hour 2012 की वीडियो का